आज दी वीडियो दे वीच मैं तो आनो कुछ जे पांच काम दसन जा रही है अगर तुसी कार लें सिर्फ करना है नहीं मतलब शिदत देना लगर कार लें दियो ला ता तुसी एक हफ्ते वीच तकरीबन तकरीबन तीन किलोवेट कटा साथ दियो जी हां और चाहे कई केंदेन एक हाइट दे एक हफ्ते दियो वीच क्लाग बहुत करने तो अड़ी ही तरह देको तो आडे वेट दे अकॉर्डिंगली चीजां मिक्स मैच करके कैलकुलेट करके तो अनु दुसनिया पहन दिए किन्नी चीज तुसी किन्नी कैलरी इंटेक करनी है पर मोटे मोटे तोर्तियाज में तो अनु दुसन जा रही है जिसनों तुसी हार एक कोई फॉलो कार सागद है तुसी अपना वजन कटा आन दे विच जड़ा किते ना किते कोई दिक्कत फील का रहे सी ना तो दिक्कत सारी तो अड़े ठीक होन वाली है देखो सब तो पहला पर डाइट दिगाल कार दिया तस आनु ए थे काट कैलरी इंटेक करना है असी नॉर्मली असी आपने परिवा हाइट और एज दे हिसाब दिना जो है कैलरी इंटेक कड़िया जाना है कि किन्नी कैलरी तो अनु लेनी चाहे दिया पर फिर भी क्योंकि हरे एक दी जड़े भी तुसे सारे हूं जुड़े हो वीडियो देख रहे हो हरे एक दी एज लाग गया है हाइट लाग गया वेट ल अगर तुसी नहीं खाने अगर तुसी अपना वजन कटाना चाहन देओ काट मिठे फ्रूट्स जिवें के अगर अबरूद दिगाल का लिए इस वीच फाइबर बहुत अच्छी मात्रा विच मिल जाना है इस इनाल ही तो आनु इस तो जो है विटामिन सी अच्छी मात्रा अगर अगर आपा सालड दीगाल कार देओं स्विच मिठा तो आनु नहीं मिल रहा लेकिन इस वीचो सारे पोशिकतात तो आनु जाने की जो सानु फ्रूट्स तो मिल रहे ने इस लिए तुसी फ्रूट्स भाजाए जो है सालड दा इंटेग जादा कार्ट साग देओ साब साबत अनाज खाना बहुत जादा जरूरी है साबत अनाज मिलेट्स अज कल पड़ा प्रमोट भी किते जा रहे ने हैं हेल्थ जो आपा हेल्थ वाल लते आन देन्या साथ उसी साबत अनाज अगर खान देओ तो पेट तो आड़ा पर यहा रहा रहा है तो उन्नू जल्दी पुख नहीं लाग दिया और तो आनो इस तो अनेका ही मिनरल्स और विटामिस मल जान देने जिंक, कॉपर, मैगनेशियम, पोटाशियम, फॉस्फोरस, मिलेट्स तो सानू मल जान देने जो कैसी अगर आज कल डिफाइंड आटे वर्त रहे हैं यहां हो इस तरह दी जो भी डिफाइंड दे विच रखो जीज़ा विच की अगर असे गल का लें तुसी non-vegetarian हो ता तुसी egg white portion खाना है yellow portion नहीं का ड़ा है अगर तुसी vegetarian हो ता तुसी zero-fat milk जो add करना है zero-fat तो बढ़ा दही तुसी खा सागदे ओ और इस तरीके दी चीजा प्रोटीन जादा सो जादा तो से इस वोगो एक देट भी देट है? उसे एक कंटा वर्काउट, न विच किया है, तुसी अपने बिच जुनी खाना नहीं जाना जाना ए जाना खुए एकशल्स तो नहीं लगा रहे हैं, नहीं अपनी क्लास न बशियां है? तो एक कंटा वरक आउट हो तो से जिम निया के तो एक कंटा वर कई वारक आउट हो ऑं से विच अजुल कुल शुलत जो अधर गंटा शालीं सी ग्वार। उढ्नल कि हुएगा ता कैलरीमिख सीमिंग कर देकाइगा deposit क्योंकि देखो सानु अपने बाकी जिनने भी ओर्गन्स ने उपना नू चलांद लई सानु मिन्रोल्स विटामिन्स ही ज़रूरत हुंदी ही है उसलिए सानु खाना खाना ही पाएगा जेकर कोई सोच देना मैं खाना ना खामा पुख्या रहे के बस मेरा वजन कट जायता है तुसी अपने शरीर देनाल बहुत गलत करन जा रहे है बहुत ज़्यादा खतरनाक रह सादा है साड़े इंटर्नल ओर्गन्स ली हेल्थ बहुत ज़्यादा विगड़ सादी है इसलिए सानु खाना था खाना ही पाएगा ताके चंगे मिन्रोल्स नूट्रीशन वेल्यू ज आपने वर्काउट देनाल उसनों बर्न कार साग देया है वो डेली सानों एक अपना रूटीन बढ़ाना चाहिए है फिजिकल अक्टिविटी नो लेके दो चीजा आपका चुके हैं काट कैलरी वाली चीजा खानी है सेकेंड अपनी काडियो वर्काउट किसे भी तरा देना एक कंटा तक्रीबन जरूर जामिल कार लो अगर तुसी जल्दी तो जल्दी रिजल्ट आपनी वर्काउट औने वीच देखना चाहने हो, तरह एक तकरीबन तक्रीबन पॉना कंटा-कंटा डेली करना ही करना है पामि एक कंटा स्वेरे अद्दा गंटा शाम जाम या तर पाणी जो है चंगी मातरा भी जरूर पीना तेको पाणी पींदेनाल भी सेढ़ा मैट ड़ा है उप्रूफ होंदा है साढ़ी जो दो पाणी नहीं साढ़ा शरीर पचा रहा होंदाना ता केलरी अब वी बॉर्ण हो रही होंदि इसलिए बजाए इसदे की तो कोई हो चीज खा विटामिस, मिनरल्स जो है, साड़े पोजन सरी है आजान देने और पानी सही मात्रा विच पीन देनाल तुसी अक्टिव रहन देओ पेट परया भी रहेगा पुख जल्दी नहीं लगेगी जीरो कैलरी ता हुन दे ही है यानि जिनना मर्जिय से पानी पीन दे रहे हैं तो सानों कैलरी कोई नी मिल लेकिन इसनों हजम करें देले साड़ी बाडी जो है कैलरी ज़रूर खर्च करेगी इसले पानी तुसी अगर पीनने ओ सही मात्रा देविच ता इसनाल दिक ता टॉक्स जिनना मब्च जिम और यानि तो आड़ी नींद प्रॉपर नहीं था मतलब है कि साथ तो आट कंटे चाहिए जिससे वीच तो आड़ी बॉड़ी रिकवर कर दिये कुद मों तुसी नोटिस करना अगर तुसी दिन दे विच टेर सारा वर्काउट कर देओ पर तुसी सोन्द नहीं हो तो आड़ा वजन कटेगा नहीं ओहीं जे तुसी चंगा वर्काउट एक्सराइज का देओ डाइट ते त्यान दाग देओ आपनी 7-8 कंटे दी नींद लेंदेओ ना ता अगले देन तो उन्हों बहुत फर्क महसूस होंदा है खुदनों ही इवन अगर आपा बैली अगले दिन ही बहुत वधिया रिजल्ट कुदनों फील हुंदा है तो नीद आपनी प्रॉपर ज़रूर लो तांकि बॉड़ी उन्हां साथ-ताथ कंटे हैं विच कुदनों रिकावर करें अगली आपा लास्ट विच गाल का लिए फिफ्ट जड़ा मैं तो उन्हों काम दस अगर वजन कटना ही कटना से वजन नहीं कटेगा अगर कोई हैल्थ इशू और भी चाल रहा है कोई बिमारी चाल रही है और वी तौनों टाटा बाई-बाई-बाई कह जाएगी ते पंजवी आदत की है एजी प्रोसेस्ट फूड नहीं खाना बेग्ड फूड नहीं खाना फ्राइ फूड नहीं खाना बहुत जादा तेल वाला फूड नहीं खाना यह बहुत सारी शुगरी कोड्रिंस आपा कहलेए कोड्रिंस दे विच बहुत जादा शुगर होंदा है इक ग्लास दे उसी मानलो के 10-11-12 चमच चिन्नी होंदी है जो किसा नों पता ही नहीं लगद फ्लेवर्स एड़ किते हुंदे ने एक्सा शुगर एड़ किते गई हुंदी है तो भी साधी बॉड़ी देलेई चंगे नहीं है ते एना दे उपर भी तुसी लगाम ज़रूर लगा लेनी है मिठिया चीजां बेक्ड चीजां प्रोसेस्ट फूरी नहीं सब तों तुसी अ अगर तुसी खाने हो तो तौन बहुत अच्छी मात्रा विज अच्छा प्रोटीन जो बॉड़ी नो चाहिदा है ओ मिलेगा तो प्रोटीन आ साधी ओबराल हेल्थ लिए बहुत ज़रूरी है साधे इम्यून सिस्टम लिए बहुत ज़रूरी है साधे जने भी टीशू बॉ पनीर दिगाल का लिए किसी भी फॉर्म दिविच खाओ प्रोटीन अपनी डाइट विच डेली ही ज़रूर रखना है यह नहीं के असी किसे दिन खा लेया प्रोटीन वाली चीज किसे दिन नहीं खाई मैं थे सप्लीमेंट दिगाल बिल्कुल भी नहीं का रहे हैं असी नाच् दिगालोगें तो बाकि बहुत चीजां डिपैंड का दे तो अडे मेटाबॉलिजम दे उपर कि अड़ा मेटाबॉलिजम के तो अड़ा मेटाबॉलिजम लोटा आनी चाल रहा है जो उसनों इंप्रूव करन दे लहीं कि यह इनुं बहुत कुछ करना पानदा है ते इत्छ बड़ा स्लो होया रहें तुसी जिनना खा रहे हो उनना ओधी उन्हीं एनर्जी बॉड़ी यूज ही नी कर पार यह ता फिर उखाया पिया एक्ट्रा कैलरी जो है वजन वदान लाग जांदी है मुटापा लाग जांदी है ते पर यह पांच जादता अगर तुसी अपना लि कि तो आनू कुछ ना कुछ जहां लब के लिया के जरूर दा जिरवा जिस दिनाल तुसी अपना बजन कटा आंदे जड़ी तुसी रस्तेबर तुरे हो उस्टता अनू असान नहीं मिले और जल्दी जल्दी तुसी अपना बजन कटा सको आई होप तानू आज दी वीडियो कोनों सब्सक्राइब नहीं किता है तो फटाफट सब्सक्राइब कार दो मिलांगे जल्दी ही सेतना जुड़ी होखास जैनकारी दिनाल फिलहाली दोजी इजाज़त सस्रीकार